हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर एट राशियों की तुलना प्रश्नावली 8.1 से क्वेश्चन नंबर टू और थ्री सोल्व करेंगे। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। अब क्वेश्चन नंबर टू देखिए, लिखा है निम्नलिखित अनुपातों को प्रतिशत में परिवर्तित कीजिए। तो इस क्वेश्चन में हमें कुछ अनुपात दिए गए हैं, हमें उन्हें प्रतिशत में परिवर्तित करना है, यानी प्रतिशत में बदलना है। तो ए पार्ट देखिए दिया है तीन अनुपात चार, तो हमें तीन अनुपात चार को प्रतिशत में बदलना है। तो कैसे बदलेंगे? पहले तो तीन अनुपात चार को भिन्न के रूप में लिख लेंगे। तो भिन्न के रूप में लिखेंगे तो तीन ऊपर आ जाएगा और बटे में चार आ जाएगा। अब देखिए प्रतिशत में बदलना है, जब भी प्रतिशत में बदलना हो सौ से गुणा करते हैं, तो तीन बटे चार को हम सौ से गुणा कर देंगे। अब इन्हें काट लेंगे, देखिए दोनों कट जाएंगे, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस। अब तीन को पच्चीस से गुणा करेंगे तो क्या आएगा? पिचहत्तर, पच्चीस दिए पिचहत्तर, तो पिचहत्तर प्रतिशत। तो तीन अनुपात चार को हमने प्रतिशत में बदला तो क्या आया है? पिचहत्तर प्रतिशत। अब बी पार्ट देखिए दिया है दो अनुपात तीन। अब हमें दो अनुपात तीन को भी प्रतिशत में बदलना है, तो दो अनुपात तीन को प्रतिशत में बदलना है तो सबसे पहले दो अनुपात तीन को भिन्न के रूप में लिखेंगे तो दो ऊपर आ जाएगा और बटे में तीन आ जाएगा। अब प्रतिशत में बदलना है तो सौ से गुणा करेंगे। जब भी प्रतिशत में बदलना हो या जब भी प्रतिशत निकालना हो तो सौ से गुणा करते हैं, तो हम यहाँ पे सौ से गुणा कर देंगे। अब देखिए ये कटेंगे नहीं तो हम गुणा कर लेंगे, दो को सौ से गुणा कर देंगे तो क्या आएगा? दो सौ और बटे में तीन। अब दो सौ को तीन से भाग दे देंगे, तो देखिए दो सौ को तीन से भाग देंगे तो देखिए तीन छिके अठारह, घटाएंगे दस में से आठ गया दो, फिर ऊपर से जीरो उतारेंगे तो दोबारा छः पे जाएगा, तीन छिके अठारह, इसे घटा देंगे दस में से आठ गया दो, तो देखिए अब शेष बच गया है दो। तो अब देखिए इसे हम मिश्रित भिन्न में लिख लेंगे। मिश्रित भिन्न में कैसे लिखेंगे? छियासठ सही दो बटे तीन, छियासठ सही दो बटे तीन, इस तरह से जो है मिश्रित भिन्न में लिखेंगे। तो दो अनुपात तीन को जब प्रतिशत में बदला तो क्या आ रहा है? छियासठ सही दो बटे तीन प्रतिशत। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर टू। अब क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, पच्चीस विद्यार्थियों में से बहत्तर प्रतिशत विद्यार्थी गणित में अच्छे हैं, कितने विद्यार्थी गणित में अच्छे नहीं हैं? तो क्वेश्चन में दिया गया है कि पच्चीस विद्यार्थियों में से बहत्तर प्रतिशत विद्यार्थी गणित में अच्छे हैं। अब हमें बताना है कि कितने विद्यार्थी हैं जो गणित में अच्छे नहीं हैं। तो देखिए गणित में अच्छे विद्यार्थी, गणित में अच्छे विद्यार्थी कितने हैं? बहत्तर प्रतिशत। तो देखिए गणित में अच्छे नहीं, तो वो विद्यार्थी जो गणित में अच्छे नहीं हैं वो कैसे पता चलेगा? देखिए कुल प्रतिशत सौ प्रतिशत होता है, सौ प्रतिशत में से बहत्तर प्रतिशत विद्यार्थी गणित में अच्छे हैं। तो अब वो विद्यार्थी जो गणित में अच्छे नहीं हैं वो कैसे पता चलेगा? हम सौ में से बहत्तर माइनस कर देंगे। सौ में से बहत्तर माइनस करेंगे कितना आएगा? अट्ठाईस। तो अट्ठाईस प्रतिशत विद्यार्थी जो है वो गणित में अच्छे नहीं हैं। अब देखिए, ये तो प्रतिशत में पता चला है हमें कि गणित में कितने विद्यार्थी अच्छे नहीं हैं, अट्ठाईस प्रतिशत। पर इससे हमें संख्या तो नहीं पता चल रही ना कि कितने विद्यार्थी गणित में अच्छे नहीं हैं। तो हम संख्या पता करेंगे कि पच्चीस विद्यार्थियों में से कितने विद्यार्थी हैं जो गणित में अच्छे नहीं हैं। तो देखिए, कुल विद्यार्थी कितने हैं? पच्चीस। अब जितने विद्यार्थी गणित में अच्छे नहीं हैं वो हमें कैसे पता चलेगा? ये जो कुल विद्यार्थी हैं यानी 25 का हम 28 प्रतिशत निकाल लेंगे। तो 25 का 28 प्रतिशत निकालेंगे तो देखिए 25 लिखा, का का मतलब क्या होता है? गुणा। अब प्रतिशत हटा देंगे तो 28 के बटे में क्या आ जाएगा? 100 आ जाएगा। अब इसे काट लेंगे, देखिए दोनों कट जाएंगे, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, फिर ये दोनों चार के पहाड़े पे कट जाएंगे, चार एकम चार, चार सत्ते अट्ठाईस, एक को सात से गुणा करेंगे क्या आएगा? सात आएगा। तो कितने विद्यार्थी हैं जो गणित में अच्छे नहीं हैं? सात विद्यार्थी हैं जो गणित में अच्छे नहीं हैं। तो आंसर है सात विद्यार्थी। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री। आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर टू और थ्री सोल्व करा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. Thank you.